नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। सो I am sure आपने आज से कुछ ही दिन पहले इस खबर को सुना होगा कि india ने अपने life time record high of defence exports को टच किया है, जो आंकड़ा अप्रॉक्सीमेटली 16,000 करोड़ के आसपास का है। आप लोग यहां पे देख पाएंगे ये खबर जो है आज से कुछ ही दिन पहले सामने आई थी। 1 अप्रैल को बताया गया था कि india के जो Defence Exports हैं they have reached a staggeringly high number of rupees 15,920 crore in the financial year 22-23 और ये पिछले 6 सालों की तुलना में देखा जाए तो ऑलमोस्ट 10 फोल्ड जंप हमें देखने को मिला है, because सन 2016-17 में india के जो Defence Exports थे वो मात्र 1521 करोड़ के थे। लेकिन इतना बड़ा Defence Exports का नंबर टच करने के बावजूद sipri की जो लेटेस्ट रिपोर्ट सामने आई है, जो कि अगेन मार्च 2023 में ही सामने आई है, उसमें बताया गया है कि India is no longer a part of world's top 25 largest arms exporter list. और ये काफी हैरानी वाली बात है because पिछले साल अक्टूबर 2022 में एक लिस्ट सामने आई थी जो कि sipri की लिस्ट थी, उसमें बताया गया था कि दुनिया भर में जो Top 25 ऐसी कंट्रीज हैं जो कि डिफेंस प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करती हैं, india उसमें आता है। लेकिन अब ये बताया जा रहा है और ये खबर आप देख पाएंगे 9 अप्रैल 2023 की है, India is now pulled out of world's top 25 largest arm exporter list by SIPRI despite selling more weapons globally. इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि आखिरकार ज्यादा हथियार एक्सपोर्ट करने के बावजूद भी हम लोग Top 25 वाली जो लिस्ट है उसमें से बाहर कैसे निकल आए। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो बताना चाहूंगा, जो विद्यार्थी 2023 के प्रीलिम्स एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए एक dedicated current affairs crash course दोस्तों हम लोग लेकर आए हैं, जिसमें कि पिछले एक साल के सभी current affairs, उसके साथ जुड़ा हुआ पूरा स्टैटिक कंटेंट आपके लिए अवेलेबल करवाया जा रहा है। और इतना ही नहीं, ये पूरा का पूरा कोर्स आप लोगों के लिए अवेलेबल करवाया जा रहा है मात्र 1299 रुपए में, अगर आप लोग मेरा Coupon Code anirudh यूज करते हैं। साथ ही में आपके लिए एक डेडिकेटेड गवर्नमेंट स्कीम सी एमसीक्यू सीरीज है जो कि हम लोग शुरू कर चुके हैं टेस्टबुक ऐप पे। ये सीरीज ऑलरेडी लाइव हो चुकी है। जो विद्यार्थी 2023 की तैयारी कर रहे हैं इसमें आकर के जरूर एनरोल कीजिए। ये series completely free of cost है, आपको केवल टेस्टबुक ऐप को डाउनलोड करना है और इस सीरीज में जाके आपको एनरोल करना है। ऑल राइट, सो अगर हम लोग india के Defence Exports के आंकड़ों की बात करें तो आपके सामने है 2016-17 में ये आंकड़ा मात्र 1521 करोड़ पे था। उसके बाद बढ़ता गया बढ़ता गया, 17-18 में we touched a number of 4600 crore, 18-19 में काफी बढ़ गया, 10,700 करोड़ पे चला गया।
उन्नीस बीस में थोड़ा डिप आया, 9116 करोड़ पे था। बीस इक्कीस में कोविड की वजह से और डिप आ गया, चौरासी सौ करोड़ पे था। लेकिन इक्कीस बाईस में हमने अच्छा नंबर टच किया अप्रॉक्सीमेटली तेरह हजार करोड़ का, और बाईस तेईस में फाइनली हम लोग सोलह हजार करोड़ के आंकड़े के आसपास पहुंच चुके हैं। बल्कि प्रधानमंत्री मोदी का ये मानना है कि अगर कहानी इसी तरीके से चलती रही तो जल्द ही जो india का एनुअल Defence Exports का टारगेट है चौबीस पच्चीस का, जो कि पैंतीस हजार करोड़ का है, उसको भी हम लोग जल्द ही टच कर जाएंगे। और बल्कि अगर हम लोग इसी डेटा को और अच्छे से देखें तो ये भी समझ आता है कि india जो है वो पचासी कंट्रीज को हमारा डिफेंस आइटम्स एक्सपोर्ट करती है। वाइड रेंज ऑफ सिस्टम्स हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं, which includes helicopters, patrol vessels, personnel protective gear, surveillance systems, radars and various other components जो कि india के द्वारा एक्सपोर्ट किए जाते हैं। इन्हीं सब चीजों के चलते sipri की जो रिपोर्ट थी उसमें यह बताया गया था कि india जो है वो Top 25 एक्सपोर्टर लिस्ट में आता है और india का जो रैंकिंग था वो 23 पे था, 24 पे ब्राजील था, 25 पे पोर्चुगल था और india का जो टोटल शेयर था वो 0.2% था। जितना टोटल दुनिया में एक्सपोर्ट होता है डिफेंस का, उसमें 0.2% का शेयर india के पास रखा हुआ था। बट वेरी सरप्राइजिंगली अभी इवन दो हमने हमारे लाइफ टाइम रिकॉर्ड हाई को टच किया है Defence Exports के, उसके बावजूद India has slipped out of the top 25 exporters list. SIPRI has edged out India from the list of the 25 largest exporter of arms, जो कि india ने काफी मुश्किल से जिस लिस्ट में ब्रेक इन किया था। बल्कि इतना ही नहीं, sipri ने एक और ऑब्जर्वेशन पेश करी है। उन्होंने ये कहा है कि पिछले चार साल का जो डेटा है, दो हज़ार अठारह से बाईस तक का जो डेटा है, उसमें india अभी भी लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ आर्म्स ही बना हुआ है। और ये काफी सरप्राइजिंग है because पिछले चार सालों में सरकार के द्वारा मेक इन india के चलते और बहुत सारी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन के चलते कई सारी जो पॉजिटिव इंडिजनाइजेशन लिस्ट हैं इनको भी जारी किया गया था, जिसमें कि हमने चार सौ ग्यारह आइटम्स को बैन कर दिया था, इसको बाहर से नहीं मंगवाना है। और साथ में हमने और भी तीन हज़ार सात सौ अड़तीस आइटम्स को ऊपर भी प्रतिबंध लगाया था, जो कि अब हमारी पीएसयूज के द्वारा बनाई जाती हैं। ये दोनों ही ऑब्जर्वेशंस sipri की लेटेस्ट रिपोर्ट के द्वारा बताई गई हैं। सवाल ये आता है कि ज्यादा एक्सपोर्ट करने के बावजूद भी हम लोग Top 25 वाली लिस्ट में से बाहर कैसे निकले। इसके पीछे तीन से चार बड़े कारण बताए गए हैं। कारण नंबर वन की बात करें तो सबसे पहला sipri ये बताता है कि पिछले कुछ सालों में असल में जो टोटल वॉल्यूम है इंटरनेशनल आर्म्स ट्रांसफर की, उसमें काफी गिरावट देखने को मिली है। अप्रॉक्सीमेटली 5.1% लास्ट ईयर हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली है। स्पेशली बात करें तो अफ्रीकन कंट्रीज में जो गिरावट है वो लगभग चालीस परसेंट की गिरावट है। अमेरिकाज में जो गिरावट है वो इक्कीस परसेंट की है। एशिया और ओशियानिया की कंट्रीज में गिरावट सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की है। मिडल ईस्टर्न कंट्रीज में एट पॉइंट एट परसेंट की गिरावट है। क्योंकि ओवरऑल ही यहाँ पे डिमांड में बड़ी गिरावट देखने को मिली है, उसी की वजह से india के जो Arms Exports हैं वो काफी ज्यादा नीचे आ गए हैं। और इसमें भी इन्होंने बताया कि असल में जो टॉप 25 की लिस्ट है ना, उसमें जो टॉप 10 कंट्रीज आती हैं which are USA, Russia, France, China, Germany, Italy, UK, Spain, South Korea, Israel, यही ऊपर वाली जो 10 कंट्रीज हैं 90.7% ऑफ एक्सपोर्ट असल में इन्हीं कंट्रीज के द्वारा किया जाता है। एंड जो कंपोनेंट्स और जो इक्विपमेंट्स ये वाली कंट्रीज एक्सपोर्ट करती हैं वो असल में मेजर कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हुआ, बड़ी बड़ी वॉरशिप्स हो गई, सरफेस टू एयर मिसाइल्स हो गई, देन टैंक्स हो गए, आर्मर्ड व्हीकल्स हो गए, आर्टिलरी हो गई। वहीं पे अगर आप देखें तो बची हुई जो 15 कंट्रीज हैं उनका जो टोटल शेयर है एक्सपोर्ट में वो बहुत ही कम है। आप हिसाब लगा लीजिए कि 90% तो केवल टॉप 10 कंट्रीज कर रही हैं, तो बची हुई जो 15 कंट्रीज हैं उनका जो शेयर इतना कम है कि वो किसी भी टाइम पे उस टॉप 25 वाली लिस्ट में से बाहर निकल सकती हैं। इसीलिए अगर किसी एक कंट्री के पास wide variety of export worthy goods available नहीं है तो वो किसी भी टाइम पे इस लिस्ट में से निकल सकती है। और india के साथ एग्जैक्टली वही हुआ है, बिकॉज india के जो एक्सपोर्ट्स हैं वो लो वैल्यू प्रोडक्ट्स हैं, specially coupled with the modest size of export orders, जिसकी वजह से हम लोग इस लिस्ट से इस साल बाहर निकल चुके हैं। अच्छा, अगर आप ये सोच रहे होंगे कि फिर india के नंबर जो हैं वो बड़े कैसे हैं, तो दोस्तों india के नंबर्स बड़े इसलिए हैं बिकॉज हमने दो बड़ी डील्स को साइन किया था। पिछले साल की अगर आपको बात बताऊं तो हमने फिलीपींस के साथ ब्रह्मोस मिसाइल को भेजने को एक्सपोर्ट करने की डील को साइन किया था, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 375 यूएस मिलियन डॉलर की थी, और कल्याणी स्ट्रेटेजिक सिस्टम्स के द्वारा भी लगभग 150 मिलियन डॉलर का एक कॉन्ट्रैक्ट था जो कि जीत लिया गया था। इन दो कॉन्ट्रैक्ट्स की वजह से हमारा जो नंबर था वो सडनली बढ़ चुका था। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इसके अलावा हमारे जितने भी एक्सपोर्ट्स होते हैं वो सारे के सारे लो वैल्यू आइटम्स के प्रोडक्ट्स होते हैं, और जितने भी हमें ऑर्डर्स मिलते हैं उसका साइज भी बहुत बड़ा नहीं होता है। सेकेंड रीजन जिसकी वजह से india इस लिस्ट से बाहर करी गई है वो ये भी है कि जो आफ्टर सेल सर्विस है वो india की बहुत अच्छी नहीं है। बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिसका जो रिलायबिलिटी का रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा नहीं है, ऑपरेशनल एफिकेसी भी बहुत अच्छी नहीं है। इसका बल्कि उदाहरण भी है। इंस्टेंस के तौर पे 2015 में इक्वाडोर के द्वारा india के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया था। इनफैक्ट india के एचएएल के साथ इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था for purchasing the advanced light helicopters. लेकिन हुआ क्या था कि ये वाले जो एडवांस्ड लाइट हेलीकॉप्टर्स इनके द्वारा खरीदे गए थे, इसमें से बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो क्रैश कर गए थे ड्यू टू मैकेनिकल फेलियर, और जो बचे हुए हेलीकॉप्टर्स थे इमीडिएटली इक्वाडोर के द्वारा उनको ग्राउंड कर दिया गया। बल्कि उसके बाद इक्वाडोर और india के बीच में एक लीगल डिस्प्यूट भी चला था। अब बल्कि आप देखिए तो इक्वाडोर को छोड़िए, india ने खुद ही इसी साल मार्च की बात है जो हमारी तीनों सेवाएं हैं, आर्मी, नेवी और एयरफोर्स, और जो हमारा कोस्ट गार्ड है उसके द्वारा भी जो उनके पास जितनी भी एएलएच की फ्लीट थी उन्होंने उसको ग्राउंड कर दिया है, बिकॉज दे वांट कि इसका एक कॉम्प्रिहेंसिव सेफ्टी चेक इंश्योर किया जाए। और साथ ही में पिछले साल अक्टूबर 2022 में रुद्रा हेलीकॉप्टर जो कि एएलएच का एक आर्म्ड वर्जन है उसका हमें क्रैश देखने को मिला था in Arunachal Pradesh, killing all 5 personnel on board. तो कहीं ना कहीं एफिकेसी की प्रॉब्लम्स तो डेफिनेटली हैं, जिसकी वजह से हम लोग इवन दो कुछ चीज़ों को एक्सपोर्ट करना स्टार्ट तो करते हैं लेकिन उसको सस्टेन नहीं कर पाते, बिकॉज हम लोग ना तो आफ्टर सेल सर्विस प्रोवाइड करते हैं और साथ ही में कहीं ना कहीं ये भी है कि रिलायबिलिटी का भी कुछ ना कुछ इशू सामने आता है। और अगेन अगर आप एग्जाम्पल देखें तो ये example is not just limited to the Dhruv helicopter. इसके अलावा जो india का ब्रह्मोस मिसाइल था वो पिछले साल आपको मालूम होगा एक्सीडेंटली फायर किया गया था इन पाकिस्तान, और जस्ट लास्ट मंथ की बात है, 3 मिसाइल्स थी जो कि मिसफायर करी गई थी पोखरान में during an Indian army exercise. जब ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं सो ऑब्वियसली जो लोग इंपोर्ट करने वाली कंट्रीज होती हैं उनके मन में भी डाउट्स आ जाती हैं कि क्या हमें वाकई में इन india के कंट्री से इन चीज़ों को इंपोर्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तीसरा बड़ा कारण जिसकी वजह से india अपने Exports को सस्टेन नहीं कर पा रही है वो ये है कि जितने भी टॉप 10 की लिस्ट में आने वाली कंट्रीज हैं उन सभी कंट्रीज के कुछ बड़े-बड़े प्लेयर्स, कुछ बड़े-बड़े ट्रेड पार्टनर्स बने हुए हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम लोग बात करते हैं रशिया की, तो रशिया का जो मेजर डिफेंस एक्सपोर्ट है वो होता है india को, नंबर 2 पे होता है चाइना को। सिमिलरली फ्रेंच की बात करते हैं तो फ्रांस के केस में जो उनका मेजर एक्सपोर्ट है 30% चला जाता है india को, 17% जाता है कतर को। सिमिलरली चाइना की बात करते हैं तो चाइना में भी जितना भी वो एक्सपोर्ट करते हैं दोस्तों 54% ऑफ एक्सपोर्ट जो है वो केवल और केवल पाकिस्तान को चला जाता है। इनफैक्ट एक बड़ा प्लेयर होने की वजह से ये सारी कंट्रीज अपनी इस रैंकिंग को मेंटेन कर पाती हैं। चाइना का तो बल्कि यही हुआ था कि वो टाइम जब उसने यूके को पछाड़ा था in the list of defence exporters, वो भी पाकिस्तान की ही वजह से हुआ था, बिकॉज चाइना जो है वो अपना मैक्सिमम सामान पाकिस्तान को भेज रही थी, जिसकी वजह से चाइना जो है वो यूके को भी पछाड़ चुकी थी। लेकिन india के केस में क्या है कि india के पास कोई भी एक single long term major buyer available नहीं है। sipri ने इस चीज को बताया कि india के जो मेजर इंपोर्टर्स हैं डिफेंस इक्विपमेंट के वो है म्यांमार, वो है श्रीलंका और वो है अर्मेनिया। इन कंट्रीज की प्रॉब्लम्स क्या है कि इनके खुद के पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज की कमी है, एंड सेकेंडली ये कंट्रीज ऐसी हैं जो कि एक साल खरीदेंगी लेकिन अगले साल शायद नहीं खरीदेंगी, उसके अगले साल शायद फिर से खरीद लेंगी। तो क्योंकि एक सस्टेनेबल इंपोर्ट इन कंट्रीज के द्वारा नहीं होता है, इसीलिए india अपनी उस पोजीशन को मेंटेन नहीं कर पाता है। Moral of the story basically ये बनता है कि यदि india को वाकई में डिफेंस Exports की मार्केट में एक डेंट क्रिएट करना है तो उसको कुछ ऐसी कंट्रीज को आइडेंटिफाई करना होगा जिनके पास लॉन्ग टर्म डिमांड है और जिनके पास अच्छे फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, तभी जाकर के वो अपने डिफेंस Exports के जो बड़े-बड़े एम्बिशियस टारगेट्स हैं उसको हिट कर पाएगी। अच्छी बात है कि हमने हमारे डिफेंस Exports को डेफिनेटली बढ़ाया है, बट हमें ये भी करना होगा, एक नीश कार्व आउट करना होगा अदरवाइज हम लोग ज्यादा देर तक बहुत ज्यादा अच्छे Defence Exports नहीं कर पाएंगे। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले दोस्तों एक बार फिर से बताना चाहूंगा, यदि आपने अभी तक इस कोर्स में एनरोल नहीं किया है जल्दी से जाइए कोर्स में एनरोल कर लीजिए। लिंक जो है वो आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवा दिया गया है। Thank you so much for listening, stay tuned and stay.